नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप लोगों का मेरे इस चैनल पर। इस चैनल पर आपको इन्फॉर्मेशन मिलेगी रत्न और रुद्राक्ष से रिलेटेड। आज मैं आपको जानकारी देने जा रहा हूं यहाँ पर जो साउथ सी पर्ल है उसके बारे में। देखिए, यह वीडियो मैं इसलिए बना रहा हूं क्योंकि एक मोती जस्ट किसी कस्टमर को हमने भेजा था और उनके घर पर जब वह मोती पहुंचा, रिंग पहुंची, एक्चुअली रिंग के साथ मोती उनके घर तक पहुंचाया था। और जब वह किसी सुनार की दुकान या अपने किसी जानकार व्यक्ति के पास उस रत्न को लेकर गए, मोती रत्न की जो रिंग थी उसे लेकर गए, तो सामने वाले व्यक्ति ने बोला कि भाई ये आपने कैसा मोती लिया है, इसमें तो गड्ढे पड़ रहे हैं और इसमें तो आप देखिए इसका स्ट्रक्चर ही जो है वो बिल्कुल भी परफेक्ट नहीं है या बिल्कुल राउंड नहीं है। तो उन कस्टमर ने बोला कि भाई सर मुझे तो ये मोती है, इसमें डाउट हो रहा है, जबकि Lab Report हमने साथ में भेजी थी, सारा कंफर्मेशन हमने साथ में भेजा था, फिर भी उसके दिमाग में कंफ्यूजन हो गया। तो देखिए, मैं आपको एक राय देना चाहूँगा कि कभी भी लाइफ में अगर आपको परामर्श लेना है किसी भी क्षेत्र के लिए, जरूरी नहीं रत्न के लिए या रुद्राक्ष के लिए या फिर किसी और पॉइंट के लिए, किसी भी क्षेत्र के लिए अगर परामर्श लेना है तो परामर्श उस व्यक्ति से लेना जिसके पास उसका अनुभव हो, वह उस क्षेत्र में माहिर हो, या फिर उसके पास अगर रत्न की बात हो रही है तो उसके पास सारी मशीनें हो उसको टेस्ट करने की। उदाहरण के लिए मान लीजिए कि किसी व्यक्ति को डॉक्टर बनना है, तो अगर किसी व्यक्ति को डॉक्टर बनना है तो सिंपल सी बात है, वो डॉक्टर से ही परामर्श लेगा जाकर कि सर इस फील्ड में मुझे जाना है तो मुझे क्या करना चाहिए। अब वो जाकर अगर मान लीजिए मोची से परामर्श ले ले तो वो मोची तो उसको कभी परामर्श सही दे ही नहीं पाएगा ना। जबकि दोनों का काम क्या है, दोनों का काम है स्किन को सिलना। वो जो मोची है वो भी स्किन को सिल रहा है, वो जो चमड़ा होता है वो स्किन ही है, उसको सिलने का काम करता है, और एक जो सर्जन होता है वो भी स्किन को सिलने का काम करता है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि दोनों के पास नॉलेज एक जैसी होगी। तो इसलिए परामर्श लें तो उस व्यक्ति से लें जिसके पास उसकी पूरी जानकारी हो, अनुभव हो। और अगर आप ऐसे ही किसी से भी परामर्श ले लेंगे तो हो सकता है कि आपके घर पर सही चीज़ पहुंच चुकी है और आपको अच्छे रिजल्ट मिलने वाले हैं। लेकिन क्या होता है कि बुरे ग्रह अपना प्रभाव सामने वाले व्यक्ति पर छोड़ते ही हैं। अगर दशा बहुत ज़्यादा बुरी चल रही है और संभावना ऐसी क्रिएट हो गई कि वह बुरी दशा आपको सही सिचुएशन में नहीं आने देगी, तो जो काम आपके साथ सही भी हो रहा होगा ना, तो वह भी फिर गलत हो जाएगा। तो ऐसे मन में मतलब गलत भाव उत्पन्न हो गए हैं और रत्न को लेके कंफ्यूजन क्रिएट हो गया है, फिर आप उस रत्न को धारण भी करेंगे तो हो सकता है आपको अच्छे परिणाम ना मिले, क्योंकि मन में तो आपके वही शंका वाली बात चल रही है ना। तो आज मैं साउथ सी जो मोती है उसके बारे में सारी जो मन में आपकी शंकाएं हैं मैं दूर कर देता हूं। और ये जो चीज मैं आपको बता रहा हूं वो बिल्कुल सौ प्रतिशत हंड्रेड परसेंट परफेक्ट सही और बिल्कुल ऐसी चीज है जो अनुभव के बाद मैं आपको बता रहा हूं। तो देखिए, साउथ सी पर्ल जब भी आप देखेंगे तो उसके अंदर आपको जो छोटे-छोटे गड्ढे हैं वो तो नजर आएंगे ही। आप इस साउथ सी पर्ल को देखिए, इसके स्ट्रक्चर को देखिए, इसमें आपको ये इस तरह के छोटे-छोटे गड्ढे नजर आएंगे।
और ये इस तरह की लाइंस नजर आएगी और इस तरह की इसकी आकृति होगी। ये देखिए आप, ये साउथ सी पर्ल की पहचान है, ये इसके ओरिजिनल होने की पहचान है। और ये जो आपको इसमें हॉल्स या गड्ढे दिख रहे हैं, ये हर रत्न में बिल्कुल अलग होंगे। यह वाला रत्न कभी भी एक लाख पीस भी अगर आप लाएंगे तो वो दूसरे वाले से मैच नहीं होगा। ये देखिए आप, ये जो आकृति इसमें बनी है ये कुदरती रूप से बनी है। ये देखिए, कितने भी पीस हम उठा लें तो हर एक पीस में आपको जो संरचना है वो अलग नजर आएगी, एक जैसी कभी भी नजर नहीं आने वाली है। कोई सा भी हम पीस उठाएंगे वह दूसरे जो मोती है उससे उसकी संरचना बिल्कुल अलग होगी। जो इसमें हॉल्स हैं या फिर ऐसे उभार वाली संरचना है वो बिल्कुल अलग होगी। तो इस चीज़ को हम समझ सकते हैं अच्छी तरह से कि नेचुरल चीज़ है, जो कुदरती जो चीज़ है उसमें एक जैसी आकृति बनी नहीं सकती, क्योंकि वह जो नेचुरल चीज़ है वह कुदरती रूप से बनी है, सालों लगे हैं उसको बनने में। अब ये गोल्डन जो पर्ल होता है वह भी साउथ सी ही होता है। तो आप गोल्डन पर्ल में देखेंगे तो आपको ये नेचुरल गोल्डन शेड नजर आएगी। ये कुदरती रूप से इसमें ऐसी शेड बनी है और जो आकृति इसमें बनी हुई है, क्योंकि ये साउथ सी है तो आप देख सकते हैं इसमें जो आकृति बन रही है वो बिल्कुल अलग नजर आ जाएगी आपको। और ये इस तरह के गड्ढे और इस तरह की आकृति आपको नजर आएगी ही, अगर साउथ सी है तो इस तरह की आकृति आपको नजर आएगी ही। तो आप समझ सकते हैं कि जो नेचुरल चीज होगी उसमें नेचुरल इफेक्ट्स जरूर होंगे, कुदरती निशान जरूर होंगे, जो उसकी नेचुरल होने की जो कंडीशंस होती है उसको फुलफिल करते हैं। तो आप ये देखिए, हर रत्न में आपने देखा होगा कि जो, जो आकृति है वो बिल्कुल अलग बन रही है, कोई भी एक भी सिंगल रत्न दूसरे से मैच नहीं हो रहा है। मैच ना होने का कारण यही है कि प्राकृतिक चीज है, प्राकृतिक चीज जो है वो कभी भी एक दूसरे से मैच नहीं होती, क्योंकि हर एक मोती, हर, हर एक मोती अलग सीप में बना है, हर एक मोती को बनने में सालों लगे हैं, तो आकृति तो एक जैसी हो ही नहीं सकती है। तो जब भी आपके पास रिंग पहुंचेगी या फिर रत्न पहुंचेगा तो ये ऐसी संरचना आपको नजर आएगी। और ये साउथ सी जो मोती है जो सबसे अधिक बेस्ट रिजल्ट देता है उसकी यह पहचान है। तो ये एक छोटी सी जानकारी थी जो मैंने आपको देने की कोशिश करी थी। अगर यह जानकारी आपको अच्छी लगी हो, यह नॉलेज आपको अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को आप लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक, और इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे मेरी कोई भी वीडियो नेक्स्ट वीडियो अपलोड होगी तो आपके पास एक नोटिफिकेशन आ जाएगा। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में कुछ और अधिक अच्छी जानकारी के साथ। Okay, thank you.